नमस्कार, आज हम तत्पुरुष समास समझने वाले हैं। तो तत्पुरुष समास में हम क्या समझेंगे? सबसे पहले कि तत्पुरुष समास कैसे करते हैं, उसका विग्रह कैसे करें और परीक्षा में कैसे प्रश्न आते हैं। उसके बाद समास और समास का जो विग्रह होता है उसका आसान तरीका क्या है, मतलब समास कैसे करें, समास का विग्रह कैसे करें, क्योंकि एग्जाम में आपको समास करने में भी आता है और समास का विग्रह करने के लिए भी आता है, दोनों भी क्वेश्चंस आते हैं, तो आपको दोनों भी आना चाहिए। तो चलिए हम अभी हम स्टार्ट करते हैं। तत्पुरुष समास को ही विभक्ति तत्पुरुष समास भी कहते हैं। अभी समास मतलब क्या है, तो दो या दो से अधिक शब्दों को जोड़कर जो एक शब्द बनता है उसे समास कहते हैं। समास में होता क्या है, हम दो शब्दों को जोड़ते हैं, संधि में हम दो वर्णों को जोड़ते हैं। समास करते समय यदि हमें संधि की जरूरत है तो हम संधि जरूर करनी पड़ती है, हमें संधि अवश्य करना है। अभी समास कितने प्रकार के हैं, तो समास है एक avyayibhav samas है, एक तत्पुरुष समास है, एक द्वंद्व समास है और एक bahuvrihi samas है। तो आज हम तत्पुरुष समास सीखने वाले हैं। तो तत्पुरुष समास के छह विभक्ति तत्पुरुष समास है, इसलिए इसे विभक्ति तत्पुरुष भी कहते हैं। तत्पुरुष के छह प्रकार, मतलब द्वितीय तत्पुरुष, तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी तत्पुरुष। ऐसे विभक्ति मतलब इस इस समास में प्रथमा छोड़कर सभी विभक्तियों का यूज होता है, इसलिए इसे विभक्ति तत्पुरुष समास कहते हैं। और जिस समास में जो विभक्ति यूज हो रही है उसे वही नाम देते हैं। जैसे द्वितीय विभक्ति यदि यूज होती है तो उसे द्वितीय तत्पुरुष कहेंगे, तृतीय विभक्ति यदि यूज हो रही है तो तृतीय तत्पुरुष समास कहते हैं। तो ऐसे ही उसके नाम दिए गए हैं। तो हम हर चीज़ डिटेल में समझने वाले हैं। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं और उसके कुछ सामान्य नियम हैं वो भी हमें सम, समझना जरूरी है। तो दो या दो से अधिक शब्दों को जोड़कर समास बनता है, ठीक है। समास करते समय मूल शब्दों को जोड़ना है। जब हम समास करते हैं, अभी जब कोई दो शब्द होते हैं तो उनको विभक्ति दी जाती है, जैसे बालकस्य, फलस्य, फलम, फले, जो भी है विभक्ति दी जाती है। तो जब हम वो शब्दों को जोड़ेंगे तो उससे पहले हमें क्या करना है, मूल शब्द लेना है उस शब्द का। जैसे फलस्य, तो फलस्य का मूल शब्द क्या है, फल। यदि बालकस्य है या राज्ञ है तो राज्ञ का मूल शब्द राजन, मतलब जो भी मूल शब्द रहेगा हमें वही मूल शब्द लेना है और उसकी जो विभक्ति वो हटाना है। मूल शब्द लेते ही वो विभक्ति हट जाती है, जिससे हमें समास करने में आसानी होती है। उसके बाद क्या होता है, अंतिम पद को विभक्ति लगाना है। जब हम दो शब्दों को जोड़ते हैं तो कौन से शब्द को विभक्ति लगाना है, तो लास्ट जो भी शब्द रहेगा उसे ही विभक्ति लगाना है। अभी वो सब हम एग्जाम्पल के थ्रू समझने वाले हैं।
यदि समास करते समय शब्दों में संधि का प्रसंग है तो अवश्य संधि करें। संधि आपको जरूर करना है यदि संधि की जरूरत है तो। और मतलब ऐसा नहीं कि संधि संधि का प्रसंग है और संधि हम नहीं करेंगे तो ऐसा नहीं चलेगा, तो हमें वहाँ संधि करना जरूरी है। तो ये जो चार नियम है आप वो नोटबुक में लिख लीजिए, क्योंकि हम आगे जो एग्जाम्पल समझेंगे तो उसमें इन नियमों का हम यूज़ करने वाले हैं। ठीक है, तो ज़्यादा नियम नहीं, दो तीन ही नियम है इंपॉर्टेंट, तो आपको ध्यान रखने हैं हम एग्जाम्पल करते समय। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। तो इस समास में प्रथमा को छोड़कर बाकी सभी विभक्तियों का प्रयोग इसलिए प्रयोग होता है, इसलिए समास को विभक्ति Tatpurush samas भी कहते हैं। इसलिए इसे विभक्ति Tatpurush samas कहते हैं, क्योंकि इसमें प्रथमा विभक्ति नहीं होती। तो द्वितीय तत्पुरुष है, तृतीय तत्पुरुष है, चतुर्थी है, पंचमी है, षष्ठी है, सप्तमी, ऐसे सभी विभक्तियाँ इसमें यूज होती है, इसलिए इसे विभक्ति तत्पुरुष या तत्पुरुष भी आप कह सकते हो। सबसे पहले हम द्वितीय तत्पुरुष को समझ लेते हैं। तो द्वितीय Tatpurush samas क्या है, अभी कैसे पहचाने कि ये द्वितीय तत्पुरुष है, ये तृतीय तत्पुरुष है, ये चतुर्थी तत्पुरुष है, तो उसी के लिए हमें समझना जरूरी है। तो श्रीत, अतीत, पतित, गत, प्राप्त, आपन्न, गामी, बुभुक्षु, जब ये शब्द रहते हैं तब हमें द्वितीय विभक्ति करना है। आपको अभी समझ आ रहा होगा कि ये उपपद विभक्ति की तरह ही है। जैसे परित है तो हम द्वितीय यूज़ करते थे, तो जैसे उपपद विभक्ति में जो कुछ शब्द थे, जब वो शब्द रहेंगे तो हमें वही स्पेसिफिक विभक्ति करनी पड़ती थी। उसी तरह से यहाँ इस Tatpurush samas में भी है। अभी ये भी उपपद विभक्ति के ही शब्द आप ऐसे समझ सकते हो। तो अभी होता कैसे है, तो जब समास करेंगे तब पहला शब्द रहेगा द्वितीय शब्द, द्वितीयांत शब्द, मतलब ऐसा शब्द कि जो द्वितीय विभक्ति में है, और जो दूसरा शब्द रहेगा वो रहेगा इनमें से कोई भी, ये जो श्रीत अतीत पतित है इनमें से कोई भी एक शब्द रहेगा, और फिर वो दोनों मिलकर बन जाएगा द्वितीय तत्पुरुष। तो आपको ये याद करना है, श्रीत अतीत पतित ये याद करना है, तो आपको पता चलेगा जब भी ये शब्द रहेंगे तो आपको द्वितीय Tatpurush samas ही करना है। जैसे उदाहरण देखते हैं तो आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। जैसे कृष्णम श्रीतः, अभी देखिए श्रीत शब्द आया है तो श्रीत से पहले जो भी शब्द रहेगा, ठीक है, जो कृष्ण शब्द है तो उसमें द्वितीय, मतलब श्रीत इन शब्दों के पहले जो भी शब्द रहेगा उसमें हमें द्वितीय ही करना है। तो कृष्णम श्रीतः। अभी दूसरा नियम क्या है हमारा कि जब हम समास करते हैं, अभी ये विग्रह है, कृष्णम श्रीतः ये विग्रह है, अभी इसका हमें समास करना है, मतलब इन्हें जोड़ना है। तो कृष्णम का मूल शब्द क्या है, कृष्ण, तो ले लिया। श्रीतः का श्रीत ही रखेंगे, क्योंकि ये जो Tatpurush samas है इसमें जो लास्ट में जो विभक्ति जो वचन होता है वही पूरे समास में रहता है, इसलिए हम उसे हटाएंगे नहीं, ठीक है, फिर कंफ्यूजन नहीं होगा और हमारे लिए आसान होगा। तो इसलिए हम क्या करेंगे, तो जो प्रथम शब्द है उसी का ही मूल शब्द लेना है, जो द्वितीय शब्द है सेकेंड, मतलब जो भी लास्ट रहेगा वो ऐसा कि वैसा ही रखना है। तो श्रीतः जैसा है वैसे ही रख दिया।
और बाद में सिर्फ जोड़ना है। कृष्ण श्रितः तो कृष्ण श्रित, यहाँ कोई संधि की जरूरत ही नहीं है ना, कोई संधि का प्रसंग है तो नहीं करेंगे, बस सीधा जोड़ देंगे कृष्ण श्रितः। इसका मतलब होता है कृष्ण के आश्रय, कृष्ण का सहारा लिया हुआ, ऐसा उसका मतलब होता है। तो जब भी श्रित रहेगा, और श्रित के लिए एक आश्रित ऐसा भी शब्द है, बस उस श्रित को ही पहले आ लगता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये समास बन जाता है। ऐसे ही बाकी सब एग्जाम्पल है, वो भी एक बार हम देख लेते हैं। उससे पहले सबका मीनिंग समझ लेते हैं। श्रित मतलब सहारा लिया हुआ, अतीत मतलब पार किया हुआ, पतित मतलब गिरा हुआ, गत मतलब गया हुआ, प्राप्त मतलब प्राप्त किया हुआ, आपन्न मतलब प्राप्त किया हुआ, दोनों का मतलब सेम है। गाम, गामी मतलब जाने वाला, बुभुक्ष मतलब भूखा। और ये सभी लगभग विशेषण है। विशेषण का मतलब होता है ये तीनों लिंगों में चलेंगे, श्रितः, श्रीतम, श्रीता, ऐसे, ठीक है, ये सभी ऐसे तीनों लिंगों में चलेंगे। उसके कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे देखो, आश्रमम आश्रिताः, ऐसा विग्रह है, उसका समास करना है। तो समास के लिए हम क्या करेंगे, मूल शब्दों को लेंगे, मतलब जो मूल शब्द आश्रम उसे ले लिया, म को हटा दिया, तो आश्रम प्लस आश्रिता, तो आ है, म में भी अ है तो अ प्लस आ, आ, तो आश्रमाश्रिता। बस इतना ही करना है, बहुत सिंपल है। जब आप इसका विग्रह करोगे तो आपको पता होना चाहिए, आपको विग्रह करने के लिए भी आता है तो आपको पता होना चाहिए, तो या आश्रिता शब्द है या श्रिता शब्द है, ठीक है। तो यहाँ आश्रिता है तो वही ध्यान रखेंगे, उसका ही ध्यान रखेंगे। तो आश्रिता है मतलब पहला जो शब्द है आश्रम, इसमें द्वितीय करना है, तो आपको तुरंत क्या करना है, आश्रमम। और वैसे आपको एग्जाम में एमसीक्यू आता है, बस आपको ध्यान रखना है कि जब भी श्रित आश्रित रहेगा तब आपको द्वितीय करना है पहले शब्द में, बस उतना ध्यान रखोगे तो आपका काम आसान हो जाएगा। उसी तरह से देखो, वनम अतीता, वनातीता मतलब वन को पार की हुई, ऐसी कोई स्त्री, वनातीता महिला, ठीक है, ऐसे। कूपम पतितम, कूप पतितम, देखो यहाँ नपुंसकलिंग है लास्ट में, ध्यान रखना है आपको, लास्ट में जो है वही समास के लास्ट में आ रहा है, मतलब विग्रह में जो पतित में जो लिंग विभक्ति वचन है वही समास का जो लास्ट एंड है वही है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो कूपम पतितम, कूप पतितम, ग्रामम गताः, ग्राम गता। अभी कूपम पतितम का मतलब क्या है, कुएं में गिरा हुआ। ग्रामम गताः, ग्राम गताः, अभी याद देखिए गताः में बहुवचन है तो जब समास बनेगा तो भी वो लास्ट में बहुवचन ही रहेगा, ग्राम गता। बस आपको विभक्ति हटाना है, जोड़ देना है। और विग्रह करते समय आपको ध्यान रखना है गताः है, इसलिए पहला जो शब्द है उसमें द्वितीय विभक्ति करनी है, तो ग्रामम ऐसे, ठीक है। और ग्राम शब्द है पुल्लिंग है। उसके बाद पुस्तकम प्राप्त, पुस्तक प्राप्त मतलब पुस्तक को पाया हुआ। ग्राम गताः मतलब गांव को गए हुए, ऐसे बहुत सारे व्यक्ति। कूप पतितम मतलब कुएं में गिरा हुआ जो भी है, नपुंसक शब्द रहेगा। या दुखम आपन्ना, दुख को प्राप्त की हुई, आपन्ना भी स्त्रीलिंग है तो प्राप्त की हुई ऐसी कोई लेडी महिला जो भी है। ग्रामम गामी, ग्राम गामी, गांव जाने वाला, ठीक है। गामी ये इन्नंत शब्द है, ग्रामीण ऐसा शब्द है, करीन की तरह चलता है। अन्नम बुभुक्षुः, अन्न बुभुक्षुः, ठीक है, तो आ, खाने का भूखा ऐसा उसका मतलब होगा, तो जो भी है।
तो इस तरह से द्वितीय तत्पुरुष समास है। तो अभी एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं वो हमें समझना जरूरी है। जैसे यहाँ देखिए, सुखापन्ना कन्या सुखेन जीवती। अभी यहाँ ऐसा ऐसा आपको दिया जाएगा, एक सुखापन्ना इसे अंडरलाइन की जाएगी और आपको बस यहाँ बताना है कि कौन सा समास है जो पहचानना है। तो सुख आपन्ना पहला जो गलत है, क्यों? क्योंकि यहाँ विभक्ति नहीं, क्योंकि आपन्ना जब रहेगा तो आपको द्वितीय ध्यान रखना है, ठीक है। सुखम आपन्ना, ठीक है, तो ये सही है क्योंकि पहले वाले में द्वितीय है तो ये सेकंड वाला सही है। सुखम आपन्ना, सुखम ये द्वितीय विभक्ति में आ गया। अभी यहाँ देखिए, यहाँ इन्होंने क्या किया, सुखम किया है मगर लास्ट में आपन्ना किया है। तो जैसे मैंने बताया था कि लास्ट में क्या होना चाहिए, यदि यहाँ स्त्रीलिंग है तो यहाँ भी स्त्रीलिंग रहना चाहिए, तो मगर यहाँ तो पुल्लिंग है तो ये गलत हुआ। नेक्स्ट, नृपम आश्रिताः जनाः सुखिनः भवन्ति, ठीक है, तो नृपम आश्रिताः, तो आश्रिता यहाँ बहुवचन ध्यान रखना है, आश्रिता बहुवचन, प्रथमा बहुवचन, विभक्ति भी ध्यान रखना है। तो ऐसा कौन सा आश्रिता है, देखो ये की है, ठीक है, तो नृपाश्रिता, और नृप प में अ है, अ प्लस आ, आ बन गया तो नृपाश्रिता, तो ये सही है। अब हम तृतीया तत्पुरुष समास समझने वाले हैं। तो तृतीया तत्पुरुष में कौन कौन से शब्द है? पूर्व है, सदृश, सम, ऊनार्थ। ऊनार्थ मतलब ऊन अर्थ वाले शब्द, उनका मतलब होता है कम, लेस, कलह, निपुण, मिश्र, ऐसे शब्द। तो इन शब्दों के साथ तृतीया तत्पुरुष समास होता है। उदाहरण अभी इसे समझ लेते हैं। सबसे पहला तृतीयांत शब्द रहेगा और उसके बाद पूर्व सदृश मतलब इनमें से कोई एक शब्द रहेगा और फिर दोनों मिलकर तृतीया तत्पुरुष समास बन जाता है। जैसे द्वितीय तत्पुरुष था सेम उसी तरह से, बस शब्द अलग है। और यहाँ तृतीया विभक्ति होती है इसीलिए इसे तृतीया तत्पुरुष कहते हैं, बाकी दूसरा कोई रीजन नहीं है। जैसे जैसे देखिए, मासेन पूर्व, पूर्व शब्द है, इसके कारण मासेन इस शब्द में तृतीया हुई है। मासेन पूर्व, जब हम समास करते तो मूल शब्द शब्द लेते तो मास और फिर पूर्व। अभी लास्ट जो शब्द है वो जैसा है वैसा ही रखेंगे, जोड़ जोड़ देंगे फिर बाद में मास पूर्व। अभी संधि कोई नहीं है तो सिर्फ जोड़ देंगे मास पूर्व। मतलब मासेन पूर्व का मतलब क्या होता है कि एक मंथ पहले, ठीक है। उसी तरह से अभी उसके कुछ मीनिंग समझ लेते हैं। पूर्व का मतलब पहले, सदृश मतलब जैसा, सम मतलब जैसा, दोनों का मतलब जैसा ऐसा, ऊनार्थ मतलब कम अर्थ वाले शब्द, कलह मतलब झगड़ा, निपुण मतलब एक्सपर्ट, मिश्र मतलब मिक्स, ठीक है। तो अभी उसके कुछ एग्जाम्पल देख लेते सभी के। जैसे देखिए, मित्रेण सदृश, मित्र के जैसा, इसका मतलब ऐसे होता है। तो मित्र सदृश मूल शब्द ले लिया, मित्रेण का मूल शब्द मित्र, और बाद में जोड़ देना है मित्र सदृश, बस ऐसे, ठीक है। बस विभक्ति हटाना है, जोड़ देना है। यदि एग्जाम में मित्र सदृश इसका विग्रह करने के लिए आता है तो आपको मित्र में तृतीया करना है, क्योंकि सदृश शब्द है तो आपको बस ध्यान रखना है कि ये यदि ये तृतीया वाले शब्द रहेंगे तो पहले वाले शब्द में तृतीया करना है, बाकी कुछ नहीं। उसी तरह से त्यागेन समः तो यहाँ समम है, त्यागेन समम त्याग समम, मूल शब्द लेना है, जोड़ देना है। पादेन ऊनम पादोनम, तो यहाँ देखिए अभी पादेन, तो पादेन का मूल शब्द पाद है और बाद में ऊन, तो अ प्लस उ ओ बन जाएगा, तो गुण संधि पादोनम ऐसे। वाचा कलह वाक कलह, अभी यहाँ देखिए वाचा, तो वाचा का मूल शब्द वाच है, तो उसे च को क बन जाता है। तो आपको बस इतना ध्यान रखना है कि वाचा को जो ये तृतीया विभक्ति है ध्यान रखना है, वाचा ये तृतीया विभक्ति है, तो तृतीया एक वचन है। तो वाणी का कलह मतलब वाणी के द्वारा कलह झगड़ा, तो वाक कलह ऐसा वो समास बन जाता है। मूल शब्द लेना है तो आपको इतना ध्यान रखना है कि वाचा का वाक करना है समास में, कोई भी समास हो तो वाचा का मूल शब्द वाक ही करेंगे हम, वाक कलह इस तरह से। नेक्स्ट वाचा निपुण, तो अभी यहाँ देख ली वाचा निपुण तो वाक निपुण, तो क यहाँ कर दिया। और निपुण अभी यहाँ देखिए सामने न है, अभी जैसे हमने कहा था पहले भी कि संधि का यदि प्रसंग है तो संधि जरूर करना है, तो वांग क को ग बन जाता है अनुनासिक संधि जो है उससे, और फिर बाद में जोड़ देना है वांग निपुण, बोलने में निपुण ऐसा हम कहते हैं। अभी यहाँ सप्तमी का मीनिंग होता है तो निपुण ज़्यादातर सप्तमी में भी यूज़ होता है, ये भी ध्यान रखना आपको। आप तृतीया में भी उसका यूज़ कर सकते हो, सप्तमी में भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद गुड़े न मिश्रम, गुड़ मिश्रम, तो गुड़ मतलब जो खाने का गुड़ होता है उसके द्वारा मिक्स मिक्स किया हुआ ऐसा कोई भी चीज़ है, जैसे हम भात कह सकते हैं गुड़ मिश्रम ओदनम, हम ऐसा कह सकते हैं कि ये जो भात है, ये जो खाने की चीज़ है ओदन चावल, ये जो है गुड़ से मिश्रित है। अभी एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं, तो अहम शर्करा मिश्रम भोजनम खादामी, तो शर्करा मिश्रम, तो एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन रहेगा। तो शर्करा मिश्रम है तो आपको ध्यान रखना है कि ये तृतीया है, तृतीया विभक्ति वाला शब्द है। तो पहला जो शर्कर शब्द है उसमें तृतीया होनी चाहिए। तो शर्करा ऐसा स्त्रीलिंग शब्द है, तो शर्करा ये बालिका की तरह चलेगा, तो बालिकया, तो शर्करया, शर्करया मिश्रम, तो इसका ये आंसर सही है। तो आपको ध्यान रखना है इस तरह से। अब यहाँ देखिए शर्करा आया तो यहाँ गलत तृतीया विभक्ति, इसलिए ये नहीं होगा। उसके बाद है अजय कृष्णात् मासेन पूर्व अस्ति, मतलब जो अजय है वो कृष्ण से एक मंथ पहले वाला है, मतलब उसका जन्म एक मंथ पहले हुआ है, ऐसा उसका मतलब है। अभी हमें इसका समास करना है, तो मासेन पूर्व, तो यहाँ कर देंगे मास पूर्व, ये लास्ट वाला आंसर सही है, क्योंकि यहाँ देखो मासेन, तो यहाँ तो विभक्ति हटाई नहीं, विभक्ति हटाना है तो मास पूर्व मूल शब्द लेना है मास, और यहाँ भी नहीं लिया तो ये दोनों भी गलत है, और नीचे वाला मास पूर्व सही है। उसके बाद जो चतुर्थी Tatpurush-समास है उसमें कुछ शब्द है अर्थ, बलि, हित, सुख, रक्षित, इन शब्दों के साथ चतुर्थी Tatpurush-समास होता है। तो पहला चतुर्थी वाला शब्द रहेगा, उसके बाद इनमें से भी कोई एक शब्द रहेगा। आपको ये शब्द याद करने तो आपको समझ में आ जाएगा। और फिर दोनों मिलकर, मतलब चतुर्थी वाला शब्द मिलकर और बचे हुए शब्द में से कोई एक शब्द मिलकर चतुर्थी Tatpurush-समास बन जाता है। और इनके मीनिंग लिख लेते हैं एक बार। अर्थ मतलब के लिए, बलि मतलब बलि देना, हित मतलब कल्याण, भला, सुख मतलब सुख, रक्षित मतलब बचाया हुआ या रक्षा किया गया, ऐसा भी हम उसका मीनिंग ले सकते हैं। तो चलिए उदाहरण से समझ लेते हैं। सबसे पहले जो अर्थम वाला है ना, तो अर्थम के लिए हमें जब हम अर्थम का विग्रह करते हैं तो विग्रह करते समय हमें सर्वनाम यूज़ करना है, इदम सर्वनाम यूज़ करना है। अयम इमो इमे ये पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग का इयम इमे इमाहा और नपुंसक का इदम इमे इमानी, इनका यूज़ करना है। सम, उदाहरण में समझाता हूँ। जैसे देखो भोजनाय इदम, मतलब विग्रह में आपको अर्थम नहीं दिखेगा। जैसे यदि आपने avyayibhav samas सीखा है तो आपको पता चलेगा कि avyayibhav samas में भी हम विग्रह में कुछ शब्द अलग लेते हैं और समास करते समय कुछ अलग शब्द होता है। उसी तरह से ये है। तो भोजनाय इदम मतलब विग्रह में आपको इदम सर्वनाम में से कोई दिखेगा। अभी यहाँ विशेष उसका फलम है, इसलिए इदम नपुंसक आया, फलम एक वचन इसलिए इदम एक वचन नपुंसक एक वचन। मगर जब उसका विग्रह समास करेंगे तो इदम को हटा देंगे, भोजन प्लस अर्थ ऐसा कर देंगे, मूल शब्द लेना है भोजन, भोजनाय का मूल शब्द भोजन, और बाद में जोड़ना है अ प्लस अ आ बन जाएगा भोजनार्थम, और ये नपुंसक में चला गया भोजनार्थम। क्यों? क्योंकि इदम है, इदम नपुंसक है। देखो यहाँ देख सकते हो आप, इदम इमे इमानी, तो इदम का जो लिंग रहेगा वही ये पूरे समास का रहेगा। ठीक है, अभी दूसरा एक एग्जाम्पल लेते तो आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। बालाय इदम, सॉरी बालाय इयम है, इयम मतलब ये स्त्रीलिंग है। ठीक है, तो स्त्रीलिंग, अभी स्त्रीलिंग क्यों है इयम? लेखनी, लेखनी स्त्रीलिंग शब्द इसलिए स्त्रीलिंग आया, बालाय इयम। तो इसलिए जब हम समास करेंगे तो बाल शब्द मूल लेंगे, अ प्लस अ आ बन गया, और बालार्था, क्योंकि इयम स्त्रीलिंग है तो बालार्था स्त्रीलिंग, बालिका की तरह अर्था शब्द चलेगा। ठीक है, उसके बाद है आ, कुछ एग्जाम्पल और समझ लेते हैं। अभी इसके उदाहरण कैसे वो हमें समझना जरूरी है। अहम विद्यालयं पठनार्थम गच्छामि, मैं स्कूल पढ़ने के लिए जाता हूँ। यदि हमें इसका विग्रह करना है, अभी चतुर्थी तत्पुरुष इसका विग्रह करना है तो पठनाय इदम। अभी पठन शब्द में अर्थ शब्द आया है इसलिए पठन में हम चतुर्थी तो करेंगे, मगर इदम का कौन सा लिंग लेना है, कौन सा वचन लेना है, तो उसके लिए अर्थम देखो, अर्थम नपुंसक एक वचन है तो हमने भी इदम लिख दिया। ठीक है, एषः विद्यालयः बालकार्थः अस्ति। अभी अर्थ देखो पुल्लिंग है प्रथम एक वचन, इसलिए हमने अयम लिया। ठीक है, क्योंकि अयम जो है देखो अयम इमो इमे इस तरह से, तो बालकाय अयम। उस उसी तरह से मालिन्यर्थम पुष्पम, मतलब मालिनी नाम की लड़की है उसके लिए फूल है, मालिन्यर्थम पुष्पम, पुष्पम नपुंसक इसलिए अर्थम नपुंसक। तो मालिनी में चतुर्थी होगी तो मालिनी इकारांत, दीर्घ इकारांत शब्द है तो मालिन्यै नद्यै, उस तरह से मालिन्यै, और अर्थम तो नपुंसक इदम। ठीक है, इस तरह से। उसके बाद जो नेक्स्ट जो शब्द है काकाय बलि ही, काक बलि, मूल शब्द लेना है काक और फिर जोड़ देना है बलि ही। राष्ट्रहितम, राष्ट्र के हित के लिए, तो राष्ट्रहितम। काकाय, अभी ये काकाय बलि कहाँ यूज होता है? ये यज्ञ में यूज होता है। यज्ञ में जैसे स्वाहा ऐसे जो बोलते हैं ना, यदि आपने कभी यज्ञ टीवी में या मूवी में देखा हो तो आपको पता चलेगा। तो काक बलि ही, तो का कौवे को बलि, जब कोई श्राद्ध होता है तो हम काक बलि देते हैं, तो उसे काक बलि ही। राष्ट्रहितम, राष्ट्रहितम, राष्ट्र के लिए हित, राष्ट्रहितम। पुत्राय सुखम, पुत्र सुखम।
कन्यायै रक्षितम मतलब लड़कियों के लिए बचाया गया, मतलब कोई खाना है तो कन्या रक्षितम भोजनम, भोजनम हम ऐसा कर सकते हैं, मतलब लड़कियों के लिए खाना बचाया गया है। ओके, इस तरह से चतुर्थी Tatpurush-समास है। तो उसके कुछ एग्जाम्पल कैसे आता है एग्जाम में तो वो भी समझ लेते हैं। एतत् भोजनम छात्रेभ्यः रक्षितम अस्ति, यह भोजन छात्रों के लिए बचाया गया है। तो इसका समास करेंगे तो छात्रेभ्यः का मूल शब्द छात्र है, तो ये छात्र, और रक्षितम यहाँ नपुंसक इसलिए रक्षितम, छात्र रक्षितम, ये समास सही है। बाकी तो गलत है क्योंकि यहाँ जोड़ा नहीं है इसलिए ये तो नहीं होगा, क्योंकि जोड़ना जरूरी है, ये ध्यान, ये समझना जरूरी, यहाँ अलग अलग है और यहाँ तो ये विभक्ति गलत है, सब शब्द ही गलत लिख दिया। उसी तरह से त्वम देशहितम कार्यम कुरु, देशहितम, तो इसका हमें विग्रह करना है, तो हितम है तो चतुर्थी विभक्ति आनी चाहिए। अभी यहाँ देशस्य फर्स्ट में षष्ठी है तो ये भी गलत है क्योंकि हितम है तो चतुर्थी आनी चाहिए। देशाय, ओके ये तो सही है, देशाय हितम, और देशम हितम तो ये भी गलत है क्योंकि यहाँ द्वितीय दी है, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। और लास्ट में हितम तो सब में सेम है तो वहाँ कोई कन्फ्यूजन नहीं है, मगर देशाय हितम ये आंसर सही है। उसके बाद जो है पंचमी तत्पुरुष, तो इसमें कुछ शब्द है भय, भीत, भीति, भी, मुक्त, पतित है। इसमें जो भय, भीत, भीति भी, ये लगभग सेम मीनिंग वाले, डर अर्थ डरना, डर, डरा हुआ, ऐसे उसके मीनिंग है। यहाँ मीनिंग भी दे दी है। तो इन शब्दों के साथ पंचमी तत्पुरुष होता है। तो पहला शब्द पंचमी अंत रहेगा और दूसरा इनमें से कोई एक रहेगा और फिर वो पंचमी तत्पुरुष बन जाता है। अभी इसे पंचमी तत्पुरुष क्यों कहते हैं? क्योंकि पहला शब्द पंचमी विभक्ति में है इसलिए। भय का मतलब डर, भीतः डरा हुआ, भीति ही डर, भी डर, मुक्त मतलब छूटा हुआ, पतित मतलब गिरा हुआ। अभी पतित ये द्वितीया में भी है, ठीक है। कूपम पतित, कूप पतित, ऐसा हमने एग्जाम्पल देखा था, और यहाँ पंचमी में भी है, तो दोनों में कैसे पता करेंगे, तो उस एग्जाम्पल के साथ हम समझ लेंगे, ठीक है। अभी कुछ एग्जाम्पल उसे उसके समझ लेते हैं। चौरात भयम, देखिए चौरात भयम तो चौर का मूल शब्द लेंगे। अभी सब सेम है, उसमें कुछ अलग नहीं, बस आपको ध्यान रखना है, भयम है तो पहले वाले शब्द में चतुर्थी करना है और समास करते समय बस जोड़ना है, मूल शब्द लेकर जोड़ना है, चोर भयम बन गया। और लास्ट में जो विभक्ति वचन लिंग था वो भयम में आ गया। उसके बाद नृपात भीति ही नृप भीति ही पंचमी विभक्ति, तो चोर से डर, चोर भयम मतलब चोर से डर, और, और नृपात भीति ही तो राजा से डर, सिंहात भीत सिंह से डरा हुआ, तो पंचमी। देखो मीनिंग भी वही निकल रहा है, तो ये लगभग उपपद विभक्ति की तरह है। वृकात भी वृक भेड़िया से डर, तो वृक भी। बंधनात् मुक्त बंधन से मुक्त, बंधन से छुटकारा, बंधन मुक्त मूल शब्द लेना है और समास कर देना है। स्वर्गात पतितः स्वर्ग पतितः, जैसे आपको पता होगा कि पंचमी विभक्ति का मतलब होता है से अलग होना, तो स्वर्गात पतितः मतलब स्वर्ग से गिर रहा है, तो स्वर्ग से वो अलग हो रहा है, इसलिए यहाँ पंचमी हुई स्वर्गात। और वहाँ भी पतित है द्वितीया में भी, तो वहाँ कूपम पतित है, क्यों? क्योंकि वहाँ कुएँ में गिर रहा है, तो इसलिए वहाँ द्वितीया होगी। अब अभी लगेगा आपको कूपम पतित कुएँ में, तो सप्तमी होनी चाहिए, मगर नहीं, जैसे उपपद विभक्ति में जैसे कुछ शब्द फिक्स होते हैं कि जब वो शब्द रहेंगे तो स्पेसिफिक विभक्ति होगी, उसी तरह से पतित रहेगा तो वो द्वितीया होगी, मगर अलग हो रहा है, जैसे पेड़ से गिर रहा है तो वृक्षात पतित, तो वहाँ पंचमी होगी, वृक्ष पतित। ऐसे अलग होना जब भी रहेगा तब पंचमी करना है, ठीक है। तो इस तरह से पंचमी तत्पुरुष है, उसके कुछ एग्जाम्पल। चौरः कारागारात मुक्तः, चोर कारागार मतलब जेल से छूट गया, जेल से देखो तो से आया, तो इसका भी समास करना है, तो मतलब उसकी सज़ा हो गई पूरी और वो छूट गया, तो उसका समास कैसे करेंगे, तो मूल शब्द लेना है कारागार, ऐसा मूल शब्द है तो कारागार, ठीक है, और मुक्त जैसा है वैसे लिख देंगे। अभी यहाँ देखो फर्स्ट में भी कारागार मुक्तम, मगर यहाँ नपुंसक इसलिए वो गलत हुआ क्योंकि मुक्त पुल्लिंग है और ये तो गलत है, यहाँ कोई विभक्ति है ही नहीं, तो यही सही है कारागार मुक्त, ठीक है। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है। असुराहा देवात भीताहा, असुर देव से डरते हैं तो असुरात, सॉरी देवात, देवात मतलब तो मूल शब्द लेंगे देव लेंगे, भीता बहुवचन है, अभी सब में भीता में यहाँ भी बहुवचन है, यहाँ भी बहुवचन है, यहाँ एक वचन, तो ये तो गलत ही होगा। अभी देखते हैं यहाँ देवा है तो देवा तो ऐसा शब्द है ही नहीं, तो ये भी गलत हुआ, तो देव भीतः, इस तरह से ये सही हुआ। उसके बाद षष्ठी तत्पुरुष समास। अभी षष्ठी तत्पुरुष समास में क्या है, कोई भी आपको शब्द नहीं, यहाँ बस आपको मीनिंग पर ध्यान देना है। यदि मीनिंग षष्ठी का है, इसलिए जब हम समास करते हैं तो उससे पहले हमें वाक्य रचना आनी चाहिए, तभी हमें समास अच्छी तरह समझ में आता है। तो षष्ठी का जो मतलब होता है वो होता है काके की, जब भी काके की मीनिंग रहेगा तब हम षष्ठी करते हैं। तो जिसके साथ भी वो संबंध वाला शब्द है उनमें हमें षष्ठी तत्पुरुष समास करना है। उदाहरण में हम समझ लेते हैं, उससे पहले और एक नियम है जो पूरे तत्पुरुष समास को यूज होता है, शब्द के अंत में यदि न है तो उसका लोप हो जाता है, ठीक है। जैसे राजन शब्द है, ठीक है, राजन, राजा, राजानो, राजाना, ऐसे वो चलता है, तो उसकी षष्ठी क्या है, राज्ञः, राजा का सेवक, राज्ञ सेवक, राजा का सेवक। तो यहाँ मीनिंग पर ध्यान देना है, राजा का सेवक, राज्ञ सेवक। अब इसका समास करना है, तो समास करने का हमारा नियम क्या है, तो मूल शब्द लेना है, तो राज्ञ का मूल शब्द राजन है तो वो ले लिया, मगर न का लोप करना है, मतलब न को हटाना है, लोप मतलब हटाना है। तो राजन का मूल शब्द राज, मतलब न हट-, हटने के बाद राजा ऐसा शब्द रहेगा और बाद में उसे जोड़ देंगे राज सेवक, इसका मतलब होता है राजा का सेवक। मगर जब उसका विग्रह करेंगे तो आपको राज्ञः सेवक ऐसा ही करना है, राजस्य सेवक ऐसा नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद और एक न का एग्जाम्पल, आत्मनः साक्षात्कार, खुद का साक्षात्कार, तो आत्मन शब्द है और साक्षात्कार, तो आत्मन का न हटा देंगे, ठीक है, इस न को हटा देंगे, फिर आत्म साक्षात्कार, आत्मा का, काके की मीनिंग रहेगा, तो आपको वहाँ षष्ठी तत्पुरुष समास समझना है। राष्ट्रपति ही, तो राष्ट्र के पति, जो राष्ट्रपति शब्द है तो उसका मतलब क्या होता है, राष्ट्र के स्वामी, मालिक, तो राष्ट्रस्य, ठीक है, तो ये समास है, अभी उसका विग्रह करेंगे तो राष्ट्र के, काके की, तो राष्ट्रस्य, ठीक है। अभी एक वचन लिया क्योंकि एक ही राष्ट्र है तो राष्ट्रस्य पति। मनस वृत्ति ही, अभी मनस सकारांत शब्द है तो उसकी षष्ठी मनस है, मनस वृत्ति ही, तो मनस शब्द है तो स को भी विसर्ग बन जाता है, और विसर्ग जब बन जाता है उसके सामने वह है, तो ये विसर्ग संधि का नियम है, तो विसर्ग सामने यदि वह रहेगा तो उसका ओ बन जाएगा, मनोवृत्ति। आप वो संधि के नियम में समझ लीजिए, यहाँ हम उसे एक्सप्लेन नहीं करेंगे। तो इसे हमने नाम दिया ओत्व संधि, क्योंकि ओ होता है इसलिए वो ओत्व संधि नहीं, तो ये विसर्ग संधि का ही नियम है, ठीक है। तो मनोवृत्ति ही, तो मनसः वृत्ति ही, इस तरह से। उसके बाद जो है ग्रंथालय, तो ग्रंथालय तो ग्रंथस्य आलय, आलय का मतलब होता है घर, ठीक है, तो ग्रंथ का घर या ग्रंथ का समूह, तो ग्रंथालय, ठीक है, ग्रंथस्य आलय, तो का के की मीनिंग आ रहा है, तो ग्रंथालय। उसके बाद देवालय, देवस्य आलय, देवालय, ठीक है। तो यहाँ भी बस समास तो सेम है, मतलब मूल शब्द लेना है और जोड़ देना है, देव प्लस आ देवालय, ऐसा। मातृभूमि, देखो मूल शब्द मातृ है, उसकी षष्ठी है मातुः भक्ति, सॉरी माता की भक्ति, काके की, तो मातृ भक्ति ही। मातृ सेवा, मातु सेवा, तो मूल शब्द लेंगे, मातु का मूल शब्द मातृ है, तो उस तरह से मातृ सेवा शब्द बन जाता है, समास बन जाता है। तत्तनयः, तस्य तनयः, ठीक है, तस्य तनयः तत्तनयः, तो तस्य का मूल शब्द तत् है, ठीक है, तो उसका भी तत्, तस्य का मूल शब्द तत् लेंगे और बाद में जोड़ देंगे तत्तनयः। उसी तरह तत्पुरुष भी है, तस्य पुरुष तत्पुरुष, ऐसा वो समास बन सकता है। निशांधकारे, ये समास है निशांधकारे। तो अभी यहाँ देखिए आपको ये ध्यान रखना है कि निशांधकारे ऐसा समास है तो उसका विग्रह करते समय भी हमें क्या करना है, तो निशा में षष्ठी तो करेंगे निशायाः, मगर अंधकारे जो है उसमें वही विभक्ति रखेंगे, अंधकारे, निशायाः अंधकारे, रात के अंधेरे में। तो जो विग्रह में जो लास्ट वाली जो रहेगी विभक्ति वचन रहेगा वही समास में भी रहेगा, वो सेम रहेगा। गृहाभ्यंतरम, तो गृहस्य अभ्यंतरम, घर के अंदर काके की, ठीक है, इस तरह से। अभी एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं, मातृसेवायाः फलम प्राप्यते, तो माता की सेवा का, तो माता की, काके की, मातुहु सेवायाः। अभी देखिए तो लास्ट सेवाया षष्ठी है, ठीक है, तो षष्ठी का तो यहाँ भी तो वही चाहिए, क्योंकि मातु में तो षष्ठी है मगर यहाँ सेवा प्रथम है, तो ये गलत हुआ। मातस्य तो ये गलत हुआ, तो मातृ सेवा यहाँ षष्ठी है मगर मातृ में षष्ठी नहीं है, इसलिए भी गलत हुआ। तो मातुः सेवा यहाँ, आपको इस तरह से ध्यान रखना है। राज्ञः पुरुषः, तो ये तो हमने किया था, एक्सप्लेन किया था ही, किया ही है। तो राज्ञ पुरुष का मूल शब्द लेंगे तो उसका बन जाएगा राजपुरुषः, कहा है राजपुरुष, ठीक है, इस तरह से, तो यही सही है। सप्तमी तत्पुरुषः, अभी जैसे हमने पहले कुछ समास समझ लिए थे, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, ये सभी समास, उसी तरह से ही इसी समास में ये जो समास हम सीखने वाले हैं, समझने वाले हैं, इसमें भी उसी तरह से शब्द है, मगर जैसे षष्ठी में कोई शब्द नहीं था वही बस एक अलग है, बाकी तो लगभग सभी में कुछ ना कुछ शब्द है जिससे हमें मदद हो जाती है। तो इसमें कौन कौन से शब्द है, धूर्त, प्रवीण, पटु, पंडित, कुशल, चपल, निपुणाः, ये सब शब्द है और इन शब्दों के साथ सप्तमी तत्पुरुष समास होता है। तो सबसे पहले सप्तम्यंत शब्द रहेगा, मतलब सप्तमी विभक्ति वाला शब्द रहेगा। उसके बाद धूर्त प्रवीण, ऐसा कोई भी इनमें से कोई एक शब्द रहेगा और वो दोनों मिलकर सप्तमी तत्पुरुष समास बन जाता है। अभी उसके बाद सभी के एक बार मीनिंग देख लेते हैं। धूर्त मतलब कपटी, प्रवीण मतलब होशियार, पटु मतलब चालाक, पंडित मतलब ज्ञानी, कुशल मतलब सिद्धहस्त, सिद्धहस्त को हम परफेक्ट कहेंगे, चपल मतलब चालाक, चालाक, ठीक है, ये पटु और चपल का दोनों का मतलब लगभग सेम है, निपुण मतलब सिद्धहस्त, ठीक है। तो इस तरह सभी का मीनिंग है। अभी उसके समास हम ही देख लेते एक बार कैसे करना है। तो कार्य धूर्त मतलब काम करने में धूर्त, काम करने में कपटी, ऐसा उसका मीनिंग। ये विग्रह है, उसका समास करना है। तो समास करने का आसान नियम क्या है, बस विभक्ति हटाओ। तो कार्य का विभक्ति हटाकर मूल शब्द लेंगे कार्य, और धूर्त जैसा है मतलब जो लास्ट वाला शब्द है, तत्पुरुष समास में हम क्या करते हैं, जो लास्ट वाला शब्द है वो जैसा ही वैसा ही रख देते हैं। तो कार्य धूर्त बन गया। शास्त्रेषु प्रवीणः, ये विग्रह है, उसका समास करेंगे, मूल शब्द लेंगे शास्त्र और फिर जोड़ देंगे शास्त्र प्रवीण, मतलब शास्त्रों में प्रवीण, एक्सपर्ट। वाची पटुहु, बोलने में चपल, तो वाक पटुहु। शास्त्रेषु पंडित, शास्त्रों में पंडित, होशियार, ज्ञानी, मतलब शास्त्र जो किताबें धर्म ग्रंथ है उनमें होशियार ज्ञानी, तो शास्त्र पंडित। पठने कुशल, पढ़ने में कुशल, तो पठन कुशल। वाची चपल मतलब बोलने में चपल, वाक चपल, ठीक है। कार्य निपुण, कार्य निपुण। तो निपुण ये तृतीया में भी आया था, आपने यदि आपको यदि याद होगा तो, तो ज़्यादातर ये सप्तमी में यूज़ होता है। तो आप जब भी आपको कुछ समास करना है तो ज़्यादातर आप सप्तमी का ध्यान दीजिए। तो कार्य निपुण, काम करने में निपुण, इस तरह से, तो कार्य निपुण। सप्तमी तत्पुरुष के जो कुछ एग्जाम्पल है, मतलब सप्तमी तत्पुरुष समास के क्वेश्चंस कैसे आते हैं, तो भी एक बार देख लेते। नृपः युद्ध निपुणः अस्ति, तो इस तरह से क्वेश्चन है। तो युद्ध निपुण इसका, अब ये समास है उसका विग्रह करना है, तो कैसे विग्रह होगा, तो निपुण होने के कारण युद्ध शब्द में सप्तमी आनी चाहिए, तो युद्धे, तो ये एक शब्द है युद्धे निपुण, इस तरह से, ठीक है। तो आपको यही ध्यान रखना है कि निपुण मतलब जो शब्द रहेगा वो कौन सी विभक्ति वाला है, तो उससे पहले वाला शब्द उसी विभक्ति में चाहिए। तो युद्ध में सप्तमी चाहिए तो युद्ध है, तो ये आंसर सही है। उसके बाद शकुनी ही द्यूते धूर्तः आसीत, तो यहाँ देखिए द्यूते धूर्त आसीत, अब ये विग्रह इसका हमें समास करना है, तो समास कैसे करेंगे, मूल शब्द लेंगे द्यूत और फिर धूर्त जोड़ लेंगे, जोड़ देंगे, द्यूत धूर्त, शकुनी ही द्यूते धूर्त आसीत, मतलब शकुनी जो है महाभारत का जो कैरेक्टर है वो एक शकुनी, शकुनी मामा उसे हम कहते हैं। तो शकुनी मामा द्यूत जुआ खेलने में धूर्त था, कपटी था, द्यूत धूर्त। तो यहाँ देखिए ख में क्या किया है, देखो मूल शब्द तो लिया है मगर उन्होंने जोड़ा नहीं है, ठीक है ना, इसलिए ये भी गलत हुआ। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो समास जो होता है वो जोड़ना जरूरी है, ठीक है। तो इस तरह से ये सप्तमी तत्पुरुष समास था। तो आज हमने सभी जो तत्पुरुष के जो प्रकार है वो सभी हमने समाज समझ लिए हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।